बंदे मात्रम बच्छो वेलकम टू में चैनल सीवेसी में थामेटिक्स बाइपी एस एपीडोड में हम डो नो थियोरम 10.1 और 10.2 करेंगे तो 10.1 थियोरम क्या कहता जो पेज नेमर 208 पर दिया NCRD में पहला थियोरम में पहला थियोरम में तो टेंजेंट अट एनी पॉइंट करना है कि यह जो ओपी है यह पर पंडिट्र किस पर होगा एब भर तो सबसे पहले हम यह हम गिवन लिख लेंगे जी क्या सर्कल विट सेंटर ओंड रेडियस शमॉल आरह विएज की इतनी होग इसमॉल आरह एंट टैंजेंट एबी एड पॉइंट पॉइंट ब वाले एक tangent draw कर लिए जिसका नाम AB है to prove OP is perpendicular to AB तो conception क्या करेंगे take any point Q other than P हम क्या कर लेंगे AB पर P के अलावा कहीं पर एक point ले लिया Q यहां भी ले सकते थे यहां भी हमने इस side ले लिया Q on the tangent AB अब क्या करेंगे आगे join OQ और यहां OQ जहां cut कर रहें इसको नाम दे देंगे R अब प्रूब करेंगे हम ओके तो देखिए since Q is a point on the tangent AB other than the point of contact P so Q will be outside the circle यह जो point Q है P के अलावा लाई कर रहा है इसका मतलई भी point Q कहां लाई करेगा आपका outside और यह आब observe देखने diagram से अब चले इंप्रूब करते हैं आगे किस तरीके से हमने let OQ intersect the circle at R हमने क्या माली है यह जो OQ है यह circle को इंटरेट कर रहा किस point पर उसका नाम है R तो देखिए बच्चों OQ को आप क्या लिख सकते हैं then OQ equals to OR plus RQ तो हमने लिख दिया अब देखिए diagram में यह जो पूरा OQ है यह OR से तो बड़ा हुआ और इससे भी आपको समझा रहे है क्यों कि OQ क्या OQ क्या हुआ OQ क्या हुआ OQ क्या हुआ OQ क्या हुआ OQ से चोटा हुआ दस OQ is the shorter than any other segment joining O to any point of AB याने AB के किसी भी point पर O से जब आप line joint draw करेंगे तो OQ ही एक मात्र ऐसी line होगी जो सबसे चोटी होगी ओके तो बट अमंग all line segments joining the point O to a point on AB the shortest one is the perpendicular from O on AB और जो सबसे चोटी होती वो क्या हो सकती से perpendicular ही हो सकती है जब हम 90 degree formation हो रहा है यह wheel का आपकी road पर तो यह हम इसको क्या बोलेंगे hence we can say that O P is perpendicular to AB तो यहाँ पर आप 90 degree देन बना सकती है okay then theorem 10.2 पढ़ते है 10.2 में क्या है 10.2 पेन नमबर 211 पर दीवी the length of the tangent is drawn from an external point to a circle are equal यह circle है यह point external point है इससे में दो tangent रोखी एक यह PR और एक PQ बोला हो प्रूब करिए PQ equals to PR है तो given लेखेंगे PQ and PR are two tangents from P to a circle of C with center O and radius R to prove PQ equals to PR यह naming कर लीजीगा 1,2,3,4,5,6 अब देखिए हम के construction क्या करेंगे join OP, OQ and OR अब हम यह दोनों triangle को compare करेंगे क्या निकलता है in triangle OPQ and triangle OPR यह दोनों triangle लिया तो देखिए 1 equals to 2 90 degree क्यों बच्चों क्यों यह जो radius होथी तो हम कहा सकते हैं एंगल 1 equals to 90 degree since OQ is perpendicular to PQ and OR is perpendicular to PR अब दूसरा देखिए यह आपका OP क्या है आपस में common है और इस तरीके से OQ equals to OR radius है तो यह आपका right hypotenious side से आपका क्या हो गया triangle congruent हो गया triangle congruent हो जागा तो बच्चा हुआ चीज क्या हो जाएगा it means hence PQ equals to PR by CBD अब इसके लाब देखिए और क्या क्या हो सकता था यह एंगल आपस में हो जाएंगे और यह एंगल हो जाएंगे तो we can say 3 equals to 4 5 equals to 6 by CBD अब इसी का corollary इसको pause करके आप लिग लीजी गया दी जरूरत बड़े आपको corollary of theorem 10.2 क्या कहता है कि if two tangents are drawn to a circle from an external point यह pieces में दो tangent यह दी ड्रौ की हैं तो क्या क्या चीज होंगी first they subtend equal angle at the center याने center पर क्या करेंगो equal angle बनाएंगे 3 equals to 4 और second they are equally inclined to the segment joining the center to that point center से इस become जब join करेंगे तो यह आपस में क्या होंगे equal angle form करेंग यहाने angle 1 equals to angle 2 तो यह corollary है जैसा कि हमने यहाँ पर प्रूप किया था 3 equals to 4 और 5 equals to 6 तो यह इसी का corollary यह आप लिखते हैं आपको जुरूरत पढ़ती है 1 equals to 2 3 equals to 4 की तो आप डारेक्ट लिख सकते है according to corollary of theorem 10.2 1 equals to 3 equals to 4 ओके थैंक्यू जैहिन वंदे मात्रम